तो जैसे ही आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर लेते हैं, चाहे वो रेगुलर का हो चाहे वो कैरी ओवर का एग्जामिनेशन हो, तो आपको एग्जामिनेशन डैशबोर्ड पे ही एग्जामिनेशन फ़ी का लिंक यहाँ पे आपको पास शो होने लगेगा, जहाँ पे आपका M I S number, payment for, यहाँ पे हम carry over examination fee submit किया है, सब्जेक्ट्स यहाँ पे दिखाएंगे, यहाँ पे अमाउंट दिखाएंगे, तो वन थाउजेंड रुपये पर सब्जेक्ट जो है कैरी ओवर एग्जामिनेशन फ़ी है, तो उसके हिसाब से पाँच कैरी ओवर के पाँच हज़ार रुपये हो जाएगा। Payment स्टेटस यानी जब payment यहाँ पे हो जाएगा आपका सक्सेसफुल, तो यहाँ पे सक्सेसफुल दिखाएगा। और एक्शन में यानी कि अभी आप पे फी करेंगे क्योंकि यहाँ पे payment हुआ नहीं है। और नीचे ही जब आप नीचे payment हो जाता है तो नीचे स्क्रॉल डाउन करके तो वहाँ पे आप जो है रिसीप्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि payment का फ़ी, जो एग्जामिनेशन फ़ी हो कैसे पे आप कर सकते हैं। तो देखिए इस बार जो है तीन ही ऑप्शन दिया जा रहा है, नेट बैंकिंग का है, उसके बाद एन ई एफ टी का है और बैंक ब्रांच विजिट का है। तो आप यहाँ पे देखेंगे जब पे फी पे आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से एस बी आई गेटवे का लॉगिन आ जाएगा, यहाँ पे एस बी आई ई पे। तो यहाँ पे देखिए net banking S B I account holder है तो दस रुपये प्लस टैक्स देना पड़ेगा, अदर बैंक अकाउंट होल्डर है तो पंद्रह रुपये प्लस टैक्स देना होगा। डेबिट कार्ड के लिए कोई भी चार्जेस नहीं है, लेकिन डेबिट कार्ड और यूपीआई इस बार अवेलेबल नहीं है। तो चार्जेस आप वहाँ पे जब क्लिक करेंगे तभी देख सकते हो। हम यहाँ पे इस लोगो पे क्लिक करेंगे, लोगो पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है एस बी आई ई पे का गेटवे ओपन हो जाएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की कई स्टूडेंट्स ने कमेंट करके कहा कि सर इस बार जो है payment में कार्ड और यूपीआई का क्यों नहीं आ रहा है, तो आप यहाँ पे ये पढ़ सकते हैं। देखिए ये as per RBI guideline all cards physical और virtual shall be enabled for use only at contact based point of usage, यानी एटीएम या point of sale POS devices जो होती है, आप मशीन होता है जहाँ पे दुकान पे जाते हैं मशीन होता है स्वाइप करते हैं वो वाली विद इन इंडिया। तो इंडिया के अंदर जो है आप अगर उस मशीन का यूज़ करके या फिर एटीएम पे यूज़ करें तभी आप कार्ड का यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर सकते हैं। क्लियर। उसके बाद जो है यहाँ पे यूपीआई के लिए भी इसी तरीके से अलाउ नहीं किया गया। तो आप तो आपके पास देखेंगे आप यहाँ पे देखिए payment डिटेल में तीन ऑप्शन है, इंटरनेट बैंकिंग, एनईएफटी और एसबीआई ब्रांच payment. यहाँ पे ऑर्डर समरी दिखाएगा, order number, merchant name, amount five thousand, processing fee, GST. तो इंटरनेट बैंकिंग अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि कोई भी आपको एक्स्ट्रा चार्ज देने की जरूरत नहीं पड़ रही है इंटरनेट बैंकिंग में, ठीक। वहीं पे आप यहाँ पे एसबीआई इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू payment करना चाहते हो तो एसबीआई का, या फिर आप यहाँ ऑल बैंक में देखेंगे तो अलग-अलग जो डिफरेंट बैंक्स हैं उसके इंटरनेट बैंकिंग के लिए जो यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है। तो इन इंटरनेट बैंकिंग के अगर आपका अकाउंट इस बैंक में है तो आप उसके इंटरनेट बैंकिंग से payment कर सकते हैं, या फिर आप एनईएफटी नेफ्ट भी कर सकते हैं। एनईएफटी में आपको बारह रुपये इकहत्तर पैसे जो है एक्स्ट्रा चार्ज और जीएसटी दो रुपये उनतीस पैसे, यानी टोटल पंद्रह रुपये एक्स्ट्रा आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा अगर आप जो है एनईएफटी करते हैं। तो मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डाल के पे नाउ पे क्लिक करेंगे, वो आपको एक चालान जनरेट होगा। उसी तरीके से एसबीआई ब्रांच payment, यानी कि एसबीआई के ब्रांच में जाके आप payment कर सकते हो। तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपको अपना name, mobile number, email ID डालना होगा। और यहाँ पे देखिए इसमें तैंतीस रुपये नब्बे पैसे प्रोसेसिंग फी और छः रुपये दस पैसे जीएसटी, यानी टोटल फोर्टी रुपीज़ आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा अगर आप एसबीआई ब्रांच payment करते हैं। तो आप जो है यहाँ पे अपना customer name, mobile number, customer name यानी कि आपका अपना स्टूडेंट का नेम रहेगा, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, और पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है चालान जनरेट हो जाएगा। कुछ इस तरीके से चालान आपका शो होगा।
तो आपके सामने इस तरीके से जो है चालान जनरेट हो जाएगा, चाहे आप एसबीआई ब्रांच पे करें चाहे आप एनएफटी चालान करें। तो एनएफटी में पंद्रह रुपये और एसबीआई ब्रांच पे में चालीस रुपये आपको एक्स्ट्रा payment करना होगा। तो आप इस तरीके से जो है चालान जनरेट हो जाएगा, एक, एक बैंक कॉपी होगा और एक कस्टमर कॉपी होगा, और आप जो है यही लेके जाएंगे बैंक में, आपको जो है एनएफटी हो जाएगा और आपको जो है पंद्रह रुपये एक्स्ट्रा दे के वहाँ पे आपको payment हो जाएगा। और बाद में आप अपना जो है चौबीस घंटे के अंदर आप जो है अपना ERP लॉगिन देखेंगे तो वहाँ पे payment सक्सेसफुल आ जाएगा, जहाँ से आप अपनी रिसिप्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो एक बैंक कॉपी रहेगा और एक कस्टमर कॉपी रहेगा। कस्टमर कॉपी संभाल के रखिएगा जब तक कि आपको ERP पे अपडेट ना हो जाए कि आपका payment कंप्लीट हो चुका है। तो इस बार सिर्फ आपके पास तीन ऑप्शन रहेंगे, नेट कर सकते हैं या फिर आप इंटरनेट बैंकिंग या फिर एसबीआई ब्रांच पे आप जो है कर सकते हैं। कार्ड payment नहीं होगा। Wish you all the best, keep watching, subscribe the channel for more videos. Thank you.